आज आप सीखने वाले हैं has been, have been और had been. कई बार आपको कई ऐसे सेंटेंसेस जो है सुनाई देते हैं, ठीक है, जब भी बोलते हैं English तो वहाँ पर इनका यूज़ बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ये has been हो गया, have been हो गया या had been, mostly have been, ठीक है। अब ये जो है बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करके रखता है और आपको समझ में भी नहीं आता कि कहाँ, कब, कैसे और क्यों यूज़ हो रहा है। तो यहाँ पर इनके, ठीक है, इनके पांच यूजेस है। Has been हो गया या have been past में जैसे had been हो गया, पांच या छह यूजेस है जो ज़िंदगी भर पूरे स्कूल टाइम में आपको परेशान करके रखते हैं, ठीक है। जो भी आपकी जर्नी है English की, वहाँ पर आपको जो है ये प्रॉब्लम क्रिएट करते रहते हैं। तो ये मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आपको यहाँ पर समझाऊंगी, बहुत ही सरल शब्दों में। तो चलिए देखिए, सबसे पहले, इससे पहले जैसे ये had been हो गया ना, ये तो आप सभी सब्जेक्ट के साथ यूज़ कर लेते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर याद रखना होता है have been जो है ना, ये have been, इसका यूज़ तो प्रेजेंट टेंस में होता है और हैड का जो हैड का past में होता है, had been का past में होगा। अगर have been है तो यहाँ पर ये सब्जेक्ट होंगे, जितने भी प्लूरल सब्जेक्ट्स है वहाँ पर, और I we you they, I we you they ये जो सब्जेक्ट है यहाँ पर इनके साथ अगर has been है ना, तो इसका use he she it, he she it इसी सीक्वेंस में याद कर ले, और जितने भी सिंगुलर सब्जेक्ट है उन सभी के साथ, ठीक है। कंफ्यूज नहीं हो कि आई तो एक ही है, ये सिंगुलर में क्यों नहीं आ रहा, प्लूरल में क्यों आ रहा है, तो इसको प्लूरल की कैटेगरी में ही मान के आप चले, इसमें ये रखा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए had been, had been सभी सब्जेक्ट के साथ इसका यूज़ होता है, तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक बार अगर आप ये सब्जेक्ट याद रख लेते हैं, आई वी यू दे और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ have been का यूज़ होता है, ही शी इट और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ has been का यूज़ होता है। तो वहाँ पर जितने भी हैव और हैज़ वाले सेंटेंसेस आएंगे वहाँ पर सब्जेक्ट को लेकर, कर्ता को लेकर आपके सामने परेशानी खड़ी नहीं होगी। यहाँ पर तो इतनी बात हो गई कि कौन से सब्जेक्ट के साथ हैज़ आए और हैव आए, ठीक है। अब आगे हम चलते हैं जो मेन हमारा टॉपिक है, जो हमारी प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर पाँच या छः यूजेस बताऊंगी मैं, वही है यूजेस, वही इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, और वही आपको कंफ्यूज कर कर हमेशा रखते हैं, लेकिन ये कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा। देखिए, सबसे पहला इस्तेमाल है रहा है के सेंस में, रहा है, रही है या रहे है, इस तरीके से हो जाएगा। Has been और have been होगा, ठीक है, और एडजेक्टिव होगा, has been और have been होगा। देखिए past की बात करेंगे वहाँ पर had been आ जाएगा, ठीक है। Has been और have been और उसके बगल में एडजेक्टिव होगा, ठीक है, एडजेक्टिव।
एडजेक्टिव का मतलब वह अभी भी है, कंटिन्यू है जो भी बात है, जैसे कि वह ईमानदार रहा है, ठीक है, या फिर आ, वह बहादुर रहा है। तो ये जो ईमानदार रहने की जर्नी है ना, इसकी कंटिन्यू है, ऐसे कंटिन्यू है, मतलब कि वह अभी भी है, अभी भी है। तो इस सेंस में ही has been ऑनेस्ट और ही has been ब्रेव। तो यहाँ पर देखें ब्रेव और ऑनेस्ट एडजेक्टिव है, पहले भी ईमानदार था और अब भी ईमानदार है, पहले भी बहादुर था और अब भी बहादुर है। यानी जिस भी ही की हो गई, जिस जो भी ही है ना यहाँ पर सब्जेक्ट, जिसकी भी आप बात करेंगे तो वो जो है ईमानदार रहा है, यानी अपनी लाइफ में शुरुआत से लेकर अब तक रहा है। तो ऑनेस्ट जो है यहाँ पर एडजेक्टिव है, तो पहले भी ईमानदार था और अब भी ईमानदार है, पहले भी बहादुर था अब भी बहादुर, आपको समझ में आ गया होगा मुझे लग रहा है। रहा है कोई व्यक्ति अपनी लाइफ में ईमानदार, तो वहाँ पर Has Been या have been का यूज़ हो जाएगा। जैसे कि आप अपनी बात करेंगे, आई सब्जेक्ट यानी मैं की बात करेंगे, तो I have been honest, I have been honest मतलब कि मैं ऑनेस्ट रहा हूँ, और I have been ब्रेव मतलब कि मैं ब्रेव रहा हूँ या रही हूँ। तो पहला इस्तेमाल तो ये हो गया, ठीक है, Has Been और have been के बाद में एडजेक्टिव आ जाएगा। दूसरा इसका इस्तेमाल देखें, रह चुका है, रह चुका है, जैसे कि रह चुका है या रह चुकी है या रह चुके हैं। वह एक क्रिकेटर रह चुका है। Has Been और have been का यूज़ करेंगे, क्रिकेटर एक नाउन है तो नाउन आएगा यहाँ पर, तो he has been a cricketer मतलब क्रिकेटर रह चुका है, अब नहीं है, हुआ करता था पास्ट टाइम में, समझे। क्रिकेटर रह चुका है, अब नहीं है, हुआ करता था पास्ट टाइम में, तो he has been a cricketer. तो यहाँ पर नाउन आ जाती है तो रह चुका है। आप रहा है भी बोलेंगे ना, नाउन आ रही, तो इसका मतलब यही जाएगा कि वो जो क्रिकेटर था या टीचर था, जो भी नाउन था ना, तो वो पहले रह चुका है, अब नहीं है, पहले हुआ करता था, तो he has been a cricketer. अगर हम समय जोड़ देते हैं सिंस और फॉर को लेकर, जैसे वह दस साल से क्रिकेटर है, he has been a cricketer for ten years. वह दो, अब इस, इसी बात को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पर दस साल एक ड्यूरेशन आ गया है तो फॉर का यूज़, सिंस का यूज़ करना है, तो हम इस तरीके से जो टाइम है उसको ऐड कर देंगे, फिक्स टाइम है, ठीक है, ये तो अनिश्चित है, ठीक, और ये निश्चित है। तो he has been a cricketer since two thousand से वो क्रिकेटर रहा है, ठीक है, 2010 से रह चुका है, रहा है। लेकिन इसका सेंस पकड़ें कि काम जारी है क्रिकेटर रहने का, काम मतलब एक्शन नहीं है, मतलब जो उसका क्रिकेटर रहने का प्रोफेशन है ना, काम तो मैं ऐसे बोल रही हूँ, एक्शन तो नहीं है, कहीं वर्ब आप समझ लें, नहीं, जो उसका प्रोफेशन है ना, तो he has been a cricketer 2010 से जो क्रिकेटर रहने का उसका काम है वो जारी है, वो प्रोफेशन वो जारी है, ऐसा नहीं कि वो पास्ट में था, नहीं। तो यहाँ पर Has Been अगर have been लग जाता है, सिंस फॉर जुड़ जाता है तो काम जारी है। सिंस फॉर जुड़ते ही बताता है, टाइम दे देता है ना सिंस फॉर के बाद में जो समय है वो, तो वहाँ पर उसका सेंस जाता है कि काम जो है यानी जो इसका प्रोफेशन है ना वो जारी है। क्रिकेटर रहने का हो गया, टीचर रहने का हो गया। यहाँ पर नोट रखना आपको, सिंस फॉर लगने के बाद स्टेट, क्योंकि यहाँ पर हम एक्शन तो नहीं ले रहे ना, क्रिकेटर हो गया, ये नाउन है, एक्शन तो नहीं है, अवस्था जारी है। यानी मैंने बता दिया कि क्रिकेटर रहने की जो उसकी अवस्था है, उसका प्रोफेशन है ना, वो जारी है, वो जारी है। सेम वैसे एक एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसे कि मैं बीमार हूँ, I am ill, मैं बीमार हूँ। एक छोटे से पॉइंट की शॉर्ट ड्यूरेशन की हमने बात कर दी, लेकिन हम सिंस फॉर लेकर टाइम जोड़ देंगे तो I have been ill for two days, मैं दो दिनों से बीमार हूँ, तो मेरे जो बीमार रहने की अवस्था है ना वो जारी है। सिंस फॉर लगते ही ये हमको आ, हमारे सामने सेंस निकल कर आता है। समझ गए? दो यूजेस जो हमेशा परेशानी क्रिएट करके रहते हैं। एक में एडजेक्टिव आया है, तो एडजेक्टिव आने से मैंने यहाँ पर बता दिया, सेंस पकड़ना है कि पहले भी ईमानदार था और अब भी ईमानदार है। पहले भी मतलब एडजेक्टिव होता है ना, एडजेक्टिव का सेंस की जो भी उसमें एडजेक्टिव, जो विशेषण, जो उसकी विशेषता, जो भी विशेषता बताई जाती है वो अब भी है। ऐसे नहीं कि उसकी एंडिंग हो गई, उस विशेषता की, उस एडजेक्टिव की एंडिंग हो गई, नहीं, वो अभी भी जारी है। बस सिंस फॉर लगते ही समझ जाना कि काम अभी कंटिन्यू है, जो भी काम है। और यहाँ पर अगर सिंस पॉइंट नहीं लग रहा था, सिर्फ नाउन आ रहा था, he has been a cricketer, मतलब क्रिकेटर रह चुका है या रहा है, ऐसे भी बोलेंगे ना, he has been a cricketer, उसका सेंस भी यही जाएगा कि वो रह चुका है, अब नहीं है, पहले हुआ करता था। लेकिन सिंस फॉर लगाकर हम उसके जारी रहने की बात कह देते हैं। चलिए दो यूजेस हो गए। नेक्स्ट है परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में, जो कि आप तीनों ही परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में पढ़ते हैं, ठीक है। वहाँ पर वर्ब होती है, अभी हमने देखा क्रिया नहीं थी, अवस्था की बात की जा रही थी। जैसे ये तो आपने टेंसेस में बहुत पढ़ा होगा, जो आपको समझ में भी आ गया होगा, लेकिन कंफ्यूजन करता है, एडजेक्टिव आ गया, नाउन आ गया, तो वो चीज़ें आपको कंफ्यूज करती थी, जो अभी डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। वह सुबह से पढ़ाई कर रहा है तो he has been studying since morning, तो यहाँ पर भी जैसे सिंस फॉर लग जाता है ना, तो कार्य जारी है, कार्य जारी है, कंटिन्यू है, तो उसके स्टडी करने का, पढ़ाई करने का, तो ये जो है वर्ब आ गई। अभी तक हमने वर्ब नहीं देखी थी। सेम ऐसे ही पास्ट परफेक्ट में काम अभी नहीं हो रहा है, काम अभी नहीं हो रहा है, ये पास्ट में ही जारी, पास्ट में शुरू हुआ, पास्ट में ही जारी रहा, पास्ट में ही ख़त्म हो गया, ऐसा सेंस आएगा, बंद हो गया पास्ट टाइम, पास्ट टाइम में ही कोई दूसरी घटना घटने के बाद। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखनी है कि पास्ट में अगर Had Been का यूज़ होता है ना, तो वहाँ पर एक और सेंटेंस, एक और क्लॉज, एक सेंटेंस जुड़ा हुआ रहता है। बस यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखनी है पास्ट परफेक्ट का जो मेन पर्पस है। जैसे स्ट्रक्चर है, यहाँ पर had been हो जाएगा, वर्ब में आईएनजी लग ही जाएगी, सिंस फॉर का यूज़ हो जाएगा, बिफोर आफ्टर या वैन ऐसे वर्ड लगकर जो एक और सेंटेंस जुड़ेगा ना वो सिंपल पास्ट में एक घटना हुई, उसके भी पास्ट में एक घटना हुई, इस तरीके से दो घटनाएं होगी, एक को सिंपल पास्ट में, ठीक है, और एक हो जाएगी Past Perfect Continuous tense में। देखिए, मेरे स्कूल आने से पहले मेरा दोस्त पाँच साल से अंग्रेज़ी सीख रहा था। तो ये जो बात चल रही है ना, ये पास्ट में ही जारी रही, पास्ट में ही ख़त्म हुई, ठीक है। इसका अभी प्रेजेंट टाइम से कोई लेना देना नहीं है, उसके लिए हम यूज़ करेंगे Present Perfect Continuous tense। तो फिर भी मैं यहाँ पर बता रही हूँ, जैसे कि my friend had been learning English for five years, इतना हो गया कि पाँच सालों से वह सीख रहा था अंग्रेज़ी। लेकिन यहाँ पर बस इसमें क्या होता है, सेंटेंस और ऐड रहता है ग्रामेटिकली, यही चीज़ जो है करेक्ट मानी जाती है। बिफोर I केम स्कूल, जब मैं स्कूल आया ना उससे पहले। यहाँ पर क्या होता है, दो घटनाएं होती हैं। क्या हुआ कि यहाँ पर मेरा जो फ्रेंड है वो पाँच सालों से अंग्रेज़ी सीख रहा था, वो पाँच सालों से अंग्रेज़ी सीख रहा था क्योंकि उसका ये काम कंटिन्यू था, और मेरा, मेरा जाना हुआ उससे पहले ही वो पास्ट में कोई काम जारी रख रहा था, जारी चल रहा था उसका। इस तरीके से दो घटनाएं होती है जब भी हम पास्ट परफेक्ट की बात करते हैं। Past Perfect tense में भी होता है और पार-, Past Perfect Continuous tense में भी ऐसा ही होता है। तो ये यहाँ पर इसमें कनेक्ट रहता है एक सेंटेंस when का यूज़ कर कर, बिफोर या आफ्टर कंजंक्शन का यूज़ कर कर, सिचुएशन के अनुसार एक कंडीशन लगी रहती है। लेकिन यहाँ पर मेन जो पर्पस हमारा has been और have been को लेकर है, उन्हीं में ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है। पास्ट की बात तो पास्ट में ही शुरू हुई थी और पास्ट में ही ख़त्म हो गई, जो भी कंटिन्यू रही। पास्ट में शुरू, पास्ट में ही ख़त्म, ठीक है, पास्ट में ही शुरू, पास्ट में ही ख़त्म हो गया जो भी किस्सा था Past Perfect Continuous tense में ये चीज़ आती है। लेकिन प्रेजेंट में, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में अभी मैंने बता दिया है, सॉल्व हो गई होगी आपकी प्रॉब्लम, आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। जब हम एक्टिव से पैसिव बनाते हैं तीनों ही परफेक्ट टेंसेस के, वहाँ पर भी has been, have been और had been का यूज़ होता है। साथ में पैसिव है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म, काम डन हो चुका है, ठीक है, काम डन है या हो चुका है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर has been हो गया, have been हो गया, had been हो गया, had been past की बात, और तीनों में ही वर्ब की थर्ड फॉर्म। पुलिस ने चोरों को पकड़ लिया है, पुलिस ने चोरों को पकड़ लिया है, ये एक्टिव में है, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है, हैज़ हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो police has arrested the thieves. तो यहाँ पर देखें ये एक्टिव में है, जब इसका एक्टिव से पैसिव बनाते हैं तो यहाँ पर क्या आएगा, चोर गिरफ्तार यानी कोई काम हो चुका है तो चोरों को गिरफ्तार करने का, पकड़ने का काम हो चुका है, किया जा चुका है। The thieves have been arrested. तो यहाँ पर देखिए have been आ गया, सब्जेक्ट के अनुसार हैज़ और हैव लग जाएगा, फिर यहाँ पर है अरेस्टेड वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पर भी जो है has been और have been का यूज़ होता है। जब मेरी नींद खुली, अब जब हम पास्ट की बात करेंगे ना, पास्ट परफेक्ट टेंस का, तो यहाँ पर एक सेंटेंस एक कंडीशन लगी रहेगी, जब जो कि किसमें होगी, सिंपल पास्ट टेंस में। जब मेरी नींद खुली तो चोर पकड़े जा चुके थे। The thieves had been arrested when I woke up. तो इस तरीके से ये सेंटेंस पास्ट का तो ऐसे बनेगा, ठीक है। पास्ट में एक सेंटेंस और अटैच रहेगा। वैसे समझने के लिए यहाँ तक भी जो है सेंटेंसेस को समझाया जाता है English में। चलिए, एक तो ये हो गया पैसिव बना, जो परफेक्ट टेंसेस है तीनों के ही। अभी मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल भी आपको बता दिया है। अब आगे बढ़ते हैं, कहीं होकर आना, अगला यूज़ है कहीं होकर आना, मतलब किसी प्लेस, किसी जगह से होकर आना। यहाँ पर देखिए हैज़ have been आ जाएगा, प्रपोजिशन इन लग जाएगी और लोकेशन जिस भी प्लेस की बात की जाएगी, जहाँ पर भी आप, तो इसका जहाँ पर भी आप जाकर आए, इसका सेंस देखिए, कोई कहीं गया वापस, कोई कहीं गया वापस और लौट कर आ गया, कोई कहीं गया और वहाँ से वापस लौट कर घूम फिर कर आ गया है, तब ऐसे सिचुएशन में यूज़ किया जाता है। जैसे मैं पेरिस गया हूँ, ऐसे भी बोल सकते हैं, मैं पेरिस होकर आया हूँ, या फिर मैं पेरिस जाकर आया हूँ। अगर आप ऐसे बोलेंगे, ठीक है होकर आए जाकर आए, ये तो समझ जाएंगे, लेकिन मैं पेरिस गया हूँ, तो यहाँ पर I have been to Paris, देखिए have been लगकर फिर टू लगेगा, फिर जिस भी लोकेशन जिस भी प्लेस की बात हो रही है। तो यहाँ पर इसका कहने का सेंस ये है कि कोई भी जगह हो सकती है, चाहे मार्केट भी हो सकता है, लेकिन वहाँ आप घूम फिर, फिर कर जाकर वापस लौट आते हैं, तब ऐसे सेंटेंसेस बोले जाते हैं कि I have been to Paris, मतलब मैं घूम फिर कर पेरिस जाकर लौट कर वापस आ गया और फिर बोल रहा हूँ हाँ मैं पेरिस गया हूँ, I have been to Paris. अब क्वेश्चन भी किए जा सकते हैं, क्या आप पेरिस गए हैं, have you been to Paris. तो इस तरीके से प्रश्न भी किए जाते हैं। तो कहीं होकर, किसी प्लेस होकर घूम फिर घूम फिर कर जाकर वापस लौट कर आ जाना, वहाँ पर has been to, have been to का यूज़ किया जाता है और उस प्लेस का जिक्र किया जाता है। तो इस तरीके से has been हो गया, have been हो गया, इनके सारे यूजेस है। अगर अभी भी कोई कंफ्यूजन रहा है तो ये सेंटेंसेस देखें आप। I have been polite, मतलब कि मैं पोलाइट रहा हूँ या रही हूँ। मैं शुरू से लेकर अब तक पोलाइट रही हूँ, वो ख़त्म नहीं हुई है मेरी पोलाइटनेस, तो वो अभी भी जारी है। कहने का तात्पर्य अभी भी है, तो I have been polite. एक सिचुएशन ये हो गई।
दूसरी situation I have been a I have been a teacher मैं टीचर रह चुकी हूँ, मैं टीचर रह चुकी हूँ मतलब अब नहीं हूँ, पहले थी, पहले हुआ करती थी, लेकिन जैसे ही हम सिंस और फॉर लगाकर समय जोड़ देते हैं तो इसका मतलब काम जो है वो जारी है। I have been a teacher for ten years I have been a teacher for ten years फिर देखें I have been teaching since morning ये कौन से टेंस है? ये कंटिन्यूस परफेक्ट कंटिन्यूस तीनों ही, लेकिन ये प्रेजेंट का परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है, जहाँ पर सिंस फॉर लगा दिया जाता है, समय जोड़ दिया जाता है हैज़ have been के साथ वर्ब में आईएनजी लगा दिया जाता है। ये टेंसेस वाला सेंटेंस है, ठीक है? Present perfect continuous tense इसमें क्या है? प्रेजेंट have they रखा है, ठीक है? फिर यहाँ पर ये प्रेजेंट की बात हो रही है, यहाँ पर टीच में टीचिंग यानी आईएनजी जुड़ा हुआ है, कार्य जारी है, ठीक है? और यहाँ पर हैव के बगल में ये जो बीन लगा है, ये थर्ड फॉर्म है, किसकी? थर्ड फॉर्म है, बी की थर्ड फॉर्म है बीन, तो मतलब कुछ काम जो है परफेक्टली डन हो गया है। तो परफेक्ट टेंस की तरफ भी इशारा है और कंटिन्यूस टेंस की तरफ भी इशारा है। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस समझ में आ रहा है ना, कुछ काम तो डन हो गया है और अभी जारी भी है। सुबह से सुबह से जब मैंने टीचिंग की, मतलब पढ़ाया मैंने, ठीक है, पढ़ाया मैंने, तो मैंने काफ़ी कुछ तो पढ़ा दिया है, तो मेरी आधी टीचिंग तो डन डन है और अभी भी मेरा काम जो है पढ़ाने का वो जारी है। ये सेंस निकल कर आता है इसमें। I have been taught English, I have been, ये क्या है? ये पैसिव है, एक्टिव का पैसिव, जो परफेक्ट टेंस है ना, has been, has plus verb की third form, have plus verb की थर्ड फॉर्म लगती है ना, तो वर्ब की थर्ड फॉर्म और हैज़ हैव के बीच में बीन लगाकर जो है एक्टिव का पैसिव बना देते हैं उन्हीं सेंटेंसेस का। फिर है I have been to Paris, मतलब कहीं पर जाकर होकर आना, तो वहाँ पर भी has been, have been, फिर टू लगाकर यूज़ होना, लोकेशन प्लेस को, प्लेस का जिक्र कर देना। तो ये सारा सार है, जो भी अभी मैंने आपको सिखाया है उसका सारा सार है। I have been polite, I have been a teacher, I have been a teacher for ten years, I have been teaching since morning, I have been taught English, I have been to Paris. यहाँ पर देखिए I have been taught English है, मतलब मैं नहीं कर रही हूँ पढ़ाने का काम, यहाँ पर काम मेरे ऊपर आ रहा है, मतलब मुझे पढ़ाया जा रहा है, मेरे ऊपर किया जा रहा है पढ़ाने का काम, ठीक है। पैसिव सेंटेंसेस में यही होता है, जो शुरू में होता है उसके ऊपर काम किया जाता है। क्लियर है? तो कंफ्यूज ना हो, यहाँ पर मैं नहीं पढ़ा रही हूँ, ठीक है, और ना ही मैं पढ़ा चुकी हूँ ऐसा समझ ले, नहीं, मेरे ऊपर काम हो रहा है पढ़ाने का। चलिए, ये रहा पूरा सार, और उम्मीद है कि ये जो कॉन्सेप्ट है कंफ्यूज करता है, आपको समझ में आया होगा।